नमस्कार, मैं प्रिया, Bihari news में आपका स्वागत है। सुर्खियों की तरफ बढ़ने से पहले अगर आप रोजगार से जुड़े समाचार से अपडेटेड रहना चाहते हैं तो आप हमारे दूसरे YouTube channel G O V P V T को सब्सक्राइब करें, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अब चलिए बढ़ते हैं शाम तक की सुर्खियों की ओर। होली में Bihar आने के लिए इन स्पेशल ट्रेनों का करे रुख, Mukhiya समेत अन्य Panchayat प्रतिनिधियों का भत्ता हुआ मंजूर। Bihar में metro का होगा विस्तार। Deputy C M Tarkishore Prasad ने पेश किया तृतीय अनुपूरक बजट। पूर्व भारतीय कप्तान विराट कोहली ने आज हासिल की एक बड़ी उपलब्धि। चलिए बढ़ते हैं Bihar की शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। होली में Bihar आने के लिए इन स्पेशल ट्रेनों का करे रुख। होली का त्योहार आने में बस कुछ ही दिनों का समय रह गया है। ऐसे में होली के त्योहार को लेकर Bihar आने वालों की संख्या में भी दिन प्रतिदिन बढ़ोतरी होती ही जा रही है, क्योंकि होली एक ऐसा पर्व है जब बाहर रहने वाले बिहारी अपने घर जरूर आते हैं। यही कारण है कि ट्रेनों में भी इस दौरान काफी ज्यादा यात्रियों की भीड़ बढ़ जाती है और यात्रियों को टिकट मिलना काफी ज्यादा मुश्किल होता है। लेकिन अब ऐसा नहीं होने वाला है, क्योंकि इस बार यात्रियों की सहूलियत को ध्यान में रखते हुए रेलवे की तरफ से स्पेशल ट्रेन चलाई गई है। इसके तहत ही अब यात्री दिल्ली पटना दिल्ली ए सी आरक्षित सुपरफास्ट गति शक्ति festival special express, Amritsar Patna Amritsar A C आरक्षित superfast Gati Shakti festival express, Delhi Barauni Delhi आरक्षित सुपरफास्ट फेस्टिवल स्पेशल एक्सप्रेस और अमृतसर बनमनखी अमृतसर आरक्षित फेस्टिवल स्पेशल ट्रेन से आप घर आ सकते हैं। Mukhiya समेत अन्य Panchayat प्रतिनिधियों का भत्ता हुआ मंजूर। Bihar के ग्राम पंचायत और कचहरी प्रतिनिधियों के मासिक भत्ते के रूप में राशि को मंजूर कर दिया गया है, जिसके तहत कुल मिलाकर उनासी करोड़ दस लाख की स्वीकृति दी गई है, जिसका ऐलान पंचायती राज मंत्री सम्राट चौधरी ने खुद किया। इसके साथ ही उन्होंने बताया कि जल्द ही पंचायत और कचहरी प्रतिनिधियों के खाते में मासिक भत्ते की राशि का भुगतान कर दिया जाएगा। साथ ही उन्होंने ये भी बताया कि मुख्य कार्यपालक जिला परिषद राशि की निकासी कर जिला परिषद, पंचायत समिति और ग्राम पंचायत के प्रतिनिधियों के खातों में स्थानांतरित की जाएगी। संबंधित जिला के पंचायत राज पदाधिकारी ग्राम कचहरी के सरपंचों और पंचों के बैंक खातों में राशि उपलब्ध करवाएंगे। Bihar में शराब माफियाओं पर चलेगा Money laundering का केस। Bihar में शराब माफियाओं को पकड़ने के लिए Bihar सरकार हर संभव कोशिश कर रही है। यही कारण है कि हर दिन के साथ Bihar सरकार इन माफियाओं को पकड़ने के लिए खुद को हाईटेक भी कर रही है। इसी बीच अब शराब माफियाओं के विरुद्ध सरकार ने एक और आदेश जारी किया है, जिसके तहत उनके खिलाफ Money laundering का मामला चलाया जाना है। इसको लेकर पुलिस मुख्यालय ने जिलों के अधिकारियों से चिन्हित किए गए शराब माफियाओं का प्रस्ताव मांगा है, जिन पर prevention of money laundering act के अधीन कार्रवाई की जाएगी। इसको लेकर पुलिस मुख्यालय में समन्वय समिति की बैठक का आयोजन भी करवाया गया था, जिसमें ही इस बाबत दिशा निर्देश जारी किया गया है। आयोजित बैठक में सभी क्षेत्र के आई जी, डी आई जी के साथ जिलों के एस एस पी और एस पी भी वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से जुड़े थे।
स्वास्थ्य विज्ञान विश्वविद्यालय में Registrar समेत बत्तीस पदों का सृजन। Bihar में चिकित्सा शिक्षा के विकास और शोध कार्यों को बढ़ावा देने के लिए सरकार ने बिहार स्वास्थ्य विज्ञान विश्वविद्यालय की स्थापना का प्रस्ताव मंजूर कर दिया था, जिसके बाद ही अब इस विश्वविद्यालय के संचालन के लिए बत्तीस पदों का सृजन किया गया है, जिसके बाद ही अब इस विश्वविद्यालय के दायरे में प्रदेश के सभी सरकारी और निजी मेडिकल संस्थान आने वाले हैं। स्वास्थ्य विभाग की तरफ से जारी किए गए जानकारी के अनुसार स्वास्थ्य विज्ञान के क्षेत्र में पारंपरिक और व्यावसायिक शिक्षा का एप्लीकेशन भी इस विश्वविद्यालय से होने वाला है। यही कारण है कि बत्तीस पदों के सृजन से सरकार पर वार्षिक एक दशमलव सात चार करोड़ का अतिरिक्त भार भी पड़ेगा। यानी कि अब Bihar के दंत चिकित्सा, पैरामेडिकल संस्थान, आयुर्वेदिक, यूनानी, होम्योपैथिक चिकित्सा पद्धति संस्थान भी इसमें दायर होंगे। Bihar में metro का होगा विस्तार। Bihar की राजधानी पटना में metro ट्रेन चलाने की योजना पर तेजी से काम हो रहा है। उम्मीद है कि आने वाले दिनों में जल्द ही पटना वासियों को metro की सौगात भी मिल जाएगी। मीडिया में चल रही खबरों के अनुसार अगले साल तक पहले चरण के निर्माण कार्य के पूरा होने की उम्मीद है। इस बीच पटना के साथ ही Bihar के दूसरे शहरों में भी metro चलाने की योजना पर जोर दिया गया है, जिसके तहत पटना के बाद अब बेगूसराय जिले में भी metro सेवा आरंभ करने का काम शुरू कर दिया गया है। इसको लेकर राज्यसभा सांसद राकेश सिन्हा ने बेगूसराय में metro परिचालन के बड़े संकेत दिए हैं। अभी बेगूसराय में बरौनी तक metro के परिचालन का ब्लूप्रिंट तैयार किया जा रहा है। राज्यसभा सांसद राकेश सिन्हा ने मीडिया से मुखातिब होते हुए बताया कि बेगूसराय से बरौनी तक metro लाने की मांग की जा रही है। Bihar में दिखने लगा है गर्मी का असर। Bihar में ठंड अब लगभग समाप्त होने की तरफ बढ़ रहा है, जिसके बाद ही गर्मी का सितम भी लगातार जारी है। मार्च महीने के शुरुआत होते ही तापमान में भी वृद्धि देखने को मिल रही है और मौसम में बदलाव दिख रहा है। आसमान फिलहाल पूरी तरीके से साफ दिखाई दे रहा। आज सुबह की बात करें तो पटना में मौसम हल्का शुष्क रहा और तापमान पंद्रह से सत्रह डिग्री के आसपास रहा। बीते कुछ दिनों से जारी मौसम की अटखेलियों को देखकर यह अनुमान लगाया जा रहा है कि अगले कुछ दिनों तक तापमान में इसी तरीके की बढ़ोतरी देखने को मिलने वाली है। मौसम वैज्ञानिकों की माने तो अगले कुछ दिनों तक आसमान साफ रहने का तो पूर्वानुमान है ही। इस दौरान दिन और रात के तापमान में बढ़ोतरी होने की संभावना भी जताई गई है। अब वार्ड की योजनाओं के कागजात नई समितियों को होंगे हस्तांतरित। अब वार्ड की सभी योजनाओं से जुड़े कागजात नवगठित बोर्ड क्रियान्वयन और प्रबंधन समिति को हस्तांतरित किया जाएगा। मीडिया में चल रही खबरों के अनुसार एक महीने से ये काम पूरा कराने का निर्देश पंचायती राज विभाग ने सभी जिलाधिकारियों को दे दिया है, जिससे कि नई समितियों की तरफ से योजनाओं का संचालन और क्रियान्वयन करने में आसानी हो। विभाग के प्रधान सचिव अरविंद कुमार चौधरी ने इसको लेकर सभी जिलाधिकारियों को पत्र भी जारी कर दिया है। उन्होंने वार्ड के सभी तरह के योजनाओं से संबंधित सभी जरूरी कागजात और साथ ही साथ रोकड़ पंजी नवगठित समिति को हस्तांतरित करने की बात कही है। निगरानी के निशाने पर आए खाद्य आपूर्ति अधिकारी। Bihar के एक और भ्रष्ट अफसर के ठिकानों पर छापेमारी देखने को मिली। बीते कई दिनों से सरकार के नाक के नीचे काला धन कमाने वालों की एक के बाद एक पोल खुल रही है। इसी कड़ी में सरकार पद का दुरुपयोग कर दो दशमलव एक सात करोड़ से अधिक की अवैध संपत्ति अर्जित करने के मामले में विशेष निगरानी इकाई ने समस्तीपुर के सहायक जिला आपूर्ति पदाधिकारी के ठिकानों पर छापेमारी की। मिली जानकारी के अनुसार समस्तीपुर के सहायक जिला आपूर्ति पदाधिकारी नवीन कुमार पर यह आरोप लगाया गया है कि उन्होंने अपने पद का दुरुपयोग कर आय से अधिक संपत्ति अर्जित कर रखी है, जिसके बाद ही निगरानी इकाई ने इनके खिलाफ कार्रवाई शुरू की थी।
पुख्ता सबूत हाथ लगने के बाद शुक्रवार की सुबह एस यू बी की दो टीम ने नवीन कुमार के समस्तीपुर और बेगूसराय के आवास पर छापेमारी शुरू कर दी। Deputy C M Tarkishore Prasad ने पेश किया तृतीय अनुपूरक बजट। इन दिनों Bihar में बजट सत्र का आयोजन करवाया जा रहा है। हाल ही में Bihar का बजट भी पेश किया गया। इसी कड़ी में बीते दिन Bihar के उप मुख्यमंत्री सह वित्त मंत्री तारकिशोर प्रसाद ने वित्तीय वर्ष दो हजार इक्कीस बाईस के लिए सात हजार आठ सौ चौरानवे दशमलव दो छह दो चार करोड़ रुपए का तृतीय अनुपूरक बजट Bihar विधानमंडल में पेश कर दिया। भारतीय संविधान के अनुच्छेद दो सौ पांच में निहित प्रावधान के तहत अनुपूरक बजट Bihar विधानमंडल में पेश किया गया है। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें कि बीते दिन पेश किए गए तृतीय अनुपूरक व्यय विवरणी में वार्षिक स्कीम मद में पांच हजार आठ सौ दो दशमलव नौ एक पांच तीन करोड़ रुपए, स्थापना और प्रतिबद्ध व्यय मद में दो हजार सत्तासी दशमलव नौ सात नौ एक करोड़ रुपए और केंद्रीय क्षेत्र स्कीम मद में तीन दशमलव तीन छह आठ शून्य करोड़ रुपए सहित कुल सात हजार आठ सौ चौरानवे दशमलव दो छह दो चार करोड़ रुपए का स्कीम वार प्रस्तावित राशि शामिल है। समाज सुधार अभियान पर विधान परिषद चुनाव का दिखा असर। Bihar विधान परिषद चुनाव की तारीख कुछ दिनों पहले ही चुनाव आयोग की तरफ से जारी की गई है, जिसका असर अब मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के समाज सुधार अभियान पर दिखने वाला है, क्योंकि पांच और छह मार्च को मुख्यमंत्री का समाज सुधार अभियान कार्यक्रम पहले से तय है। लेकिन विधान परिषद चुनाव में भाग लेने वाले अधिकारी और जनप्रतिनिधि अब आचार संहिता के अधीन आ गए हैं, जिसके कारण ही वो समाज सुधार अभियान में शामिल नहीं होंगे। इसको लेकर मंत्रिमंडल सचिवालय की तरफ से पांच मार्च और छह मार्च को होने वाले समाज सुधार अभियान को लेकर जरूरी दिशा निर्देश जारी कर दिया गया है, जिसमें कि समाज सुधार अभियान यात्रा में किनको भाग लेना है और कौन इसमें शामिल नहीं होंगे, इसको लेकर दिशा निर्देश जारी किया गया है। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें कि पांच मार्च को पूर्णिया में मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की समाज सुधार अभियान यात्रा होने वाली है। वहीं दूसरी तरफ छह मार्च को वो मधेपुरा में कार्यक्रम करेंगे। फिलहाल बजट सत्र चल रहा है, इसलिए मुख्यमंत्री शनिवार और रविवार को यात्रा पर रह सकते हैं। भद्द पिटने के बाद हरकत में आई सरकार। Bihar विधानमंडल में नीतीश सरकार के भद्द पिटने के बाद एक बार फिर से सरकार हरकत में आ गई है। इसको लेकर शिक्षा विभाग ने सभी जिलों के जिला शिक्षा पदाधिकारी को पत्र जारी कर दिया है और जल्द से जल्द प्रबंध समिति गठन करने का आदेश दिया है। जारी किए गए पत्र में साफ तौर पर कहा गया है कि अब सभी विधायकों के साथ साथ विधान पार्षद, लोकसभा सदस्य और राज्यसभा सदस्य भी हाई स्कूल प्रबंधन समिति के अध्यक्ष होंगे। शिक्षा विभाग के माध्यमिक शिक्षा निदेशक मनोज कुमार ने इसको लेकर पत्र जारी किया है। जारी किए गए पत्र में उन्होंने सोलह अगस्त दो हजार इक्कीस के द्वारा विधान पार्षद और सांसदों के प्रबंध समिति के अध्यक्ष पर रोक लगाई गई थी, उसे वापस लेते हुए अब विद्यालयों में सांसद, विधान पार्षद, लोकसभा सदस्य, राज्यसभा सदस्य प्रबंध समिति के अध्यक्ष होने की बात कही है। इस बाबत आदेश भी जारी कर दिया गया है। पूर्व भारतीय कप्तान विराट कोहली ने आज एक बड़ी उपलब्धि की हासिल। पूर्व भारतीय कप्तान विराट कोहली को सौवां टेस्ट खेलने के लिए सौंपी गई कैप। पूर्व भारतीय कप्तान विराट कोहली ने आज एक बड़ी उपलब्धि हासिल की है। वो करियर का सौवां टेस्ट आज खेलने के लिए मैदान में उतरे थे, जो कि खेलने वाले वो बारहवीं भारतीय बन गए हैं। इस मौके पर भारतीय टीम के पूर्व कप्तान राहुल द्रविड़ ने उन्हें सम्मानित किया। कोहली को सौवां टेस्ट खेलने के लिए स्पेशल कैप सौंपी गई। मोहाली में सम्मान के दौरान कोहली के साथ उनकी पत्नी अनुष्का शर्मा भी मौजूद रही। भारत के लिए पहली बार टेस्ट क्रिकेट खेलने उतरने पर विराट कोहली ने कभी सोचा भी नहीं था कि वो सौ टेस्ट खेलेंगे। उन्होंने कहा कि उन्होंने अपना सब कुछ इस खेल को दिया है और अभी भी हर मैच से पहले उन्हें बेचैनी होती है।
स्वास्थ्य उपकेंद्र के भवन निर्माण का उठाया मुद्दा। Bihar में बजट सत्र आज सुबह से ही एक बार फिर से जारी रहा। इस दौरान पक्ष और विपक्ष के बीच में खूब बयानबाजी देखने को भी मिली। साथ ही कई मुद्दों पर भी सवाल उठाए गए। इसी दौरान सुगौली के राजद विधायक ई शशिभूषण सिंह ने स्वास्थ्य उपकेंद्र बनाने की मांग उठाई। इस दौरान उन्होंने कहा कि मेरे क्षेत्र में स्वास्थ्य उपकेंद्र में भवन की एक ईंट भी नहीं है। इस पर ही स्वास्थ्य मंत्री मंगल पांडे ने बताया कि सुगौली में स्वास्थ्य उपकेंद्र के भवन का काम होने वाला है। हेल्थ एंड वेलनेस सेंटर बनाए जाएंगे। सुगौली क्षेत्र में पांच जगहों पर स्वास्थ्य उपकेंद्र का भवन बनेगा। विधायक शशि सिंह ने बताया है कि कहीं भी भवन का निर्माण नहीं हुआ है। इस पर स्वास्थ्य मंत्री ने बताया कि उपकेंद्रों का भवन बनने वाला है। भारत में लगातार कम हो रहे हैं कोरोना के मामले, Bihar में भी राहत। देश में गुरुवार को छह हजार तीन सौ छियानवे नए कोरोना मामले सामने आने के बाद देश में अब तक कोरोना वायरस संक्रमितों की कुल संख्या बढ़कर चार करोड़ उनतीस लाख इक्यावन हजार पांच सौ छप्पन पर पहुंच गई है। वहीं उपचाराधीन मरीजों की संख्या घटकर उनहत्तर हजार आठ सौ संतानवे पर पहुंच गई है। केंद्रीय स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय की तरफ से शुक्रवार को सुबह आठ बजे जारी किए गए आंकड़ों के अनुसार गुरुवार को कोरोना संक्रमण से दो सौ एक लोगों की जान गई है, जिसके बाद जान गंवाने वालों की संख्या बढ़कर पांच लाख चौदह हजार पांच सौ नवासी हो गई है। वहीं Bihar की बात करें तो Bihar में बीते दिन के पिछले चौबीस घंटे में कुल मिलाकर इकतालीस मामलों की पुष्टि हुई है। लालू यादव की जमानत याचिका पर सुनवाई टली। लालू यादव को झारखंड हाईकोर्ट से बड़ा झटका लगा है। बता दें कि चारा घोटाला मामले में सजायाफ्ता लालू यादव की जमानत याचिका पर शुक्रवार यानी कि आज सुनवाई होनी थी। ये सुनवाई जस्टिस अपरेश कुमार सिंह की अदालत में होनी थी। अब इसमें कहा जा रहा है कि लालू यादव की तरफ से दायर जमानत याचिका में कुछ त्रुटियां हैं, जिसके कारण इस पर सुनवाई अब ग्यारह मार्च को होगी। बता दें कि डोरांडा कोषागार मामले में एक सौ उनचालीस करोड़ रुपए की अवैध निकासी का मामला सामने आया था, जिसमें लालू यादव को पांच साल की सजा और साठ लाख रुपया जुर्माना देने की बात कही गई थी। आपको ये भी बता दें कि इस मामले में लालू यादव पंद्रह फरवरी से जेल में बंद है। कल हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब आप में से बहुत सारे यूजर ने हमें कमेंट करके दिया था, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप में से जिन यूजर का कमेंट हमें अच्छा लगा है उनके नाम है प्रिया यादव ऑफिशियल, निकिता कुमारी, महेश दास, गोनर शर्मा, उमाकांत गुप्ता, गोलू यादव, कुणाल कुमार, परवेज आलम, राजकुमार। आप इसी तरह हमारे सवालों का जवाब देते रहे। हम हर दिन वीडियो के अंत में आपका नाम लेने की पूरी कोशिश करेंगे। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल कुछ इस प्रकार है। आपके अनुसार भारतीय क्रिकेट टीम को टेस्ट क्रिकेट में सफलता दिलवाने में विराट कोहली की भूमिका अहम रही है या नहीं? अपने जवाब हमें कमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। Bihar की बड़ी खबरों से अपडेटेड रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।